आप देख रहे हैं number 1 digital news channel TD news, सच्ची और बड़ी खबर। Sponsor by G interior Patna. नमस्कार, मैं हूं परितोष और आप देख रहे हैं td breaking. इस वक्त की सबसे बड़ी खबर के साथ हम शुरू करते हैं। बिहार की राजधानी पटना में शुक्रवार की सुबह बड़ा हादसा हो गया। यहां एक सवारी गाड़ी गंगा में डूब गई। इस वैन में सवार एक ही परिवार के 12 से अधिक लोगों के डूबने की आशंका जताई जा रही है। अब तक 10 शव गंगा से निकाले जा चुके हैं। यह हादसा दानापुर के समीप बने pipapul पर हुआ। हादसे के काफी देर बाद एनडीआरएफ की टीम पहुंचकर वहां बचाव का कार्य कर रही है। करीब 3 घंटे की मशक्कत के बाद गोताखोरों ने गाड़ी को ढूंढ निकाला। अब गाड़ी को क्रेन के जरिए नदी से बाहर निकालने की तैयारी चल रही है। कुछ शवों को गाड़ी में फंसे होने की आशंका जाहिर की जा रही है। सांसद और विधायक मौके पर मौजूद। क्षेत्रीय सांसद रामकृपाल यादव और दानापुर के विधायक रीतलाल यादव भी मौके पर पहुंच गए हैं। बताया जा रहा है कि गाड़ी में बच्चे और महिलाएं सहित करीब 10 लोग सवार थे। 2 लोग गाड़ी की छत पर भी बैठे थे, जिन्होंने कूद कर अपनी जान बचा ली। बताया जा रहा है कि पुल से गुजरती पिकअप वैन अचानक गंगा में गिर गई। गंगा में डूबने वाले वाहन पर सवार सभी लोग एक शादी समारोह से लौट रहे थे। यह हादसा अक्किलपुर से दानापुर की तरफ लौटते वक्त शुक्रवार की सुबह हुआ। गाड़ी को गंगा में समाते देखकर पुल से गुजर रही दूसरी गाड़ियों पर सवार लोग भौचक रह गए। तत्काल वहां काफी भीड़ लग गई। इसी बीच कुछ लोगों ने प्रशासन को सूचना दी। बताया जा रहा है कि गुरुवार की रात अक्किलपुर के रहने वाले विक्रम सिंह के भतीजे राजेश का तिलक था। गंगा में डूबने वाली गाड़ी पर सवार इसी कार्यक्रम में लौट रहे थे। हादसे की खबर के बाद शादी वाले घर के लोग शन्न हैं, तो पीड़ितों के घर पर हाहाकार मचा हुआ है। प्रशासन की टीम गंगा में गिरी गाड़ी और उसमें फंसे लोगों को निकालने की कोशिश में जुट गई। प्रत्यक्षदर्शियों के मुताबिक गाड़ी में सवार लोगों के बचे होने की उम्मीद काफी कम है। हालांकि प्रशासन पूरी एहतियात के साथ रेस्क्यू ऑपरेशन में लगा है। आज के td breaking में इतना ही। आप देख रहे हैं td news. नमस्कार।